हेलो दोस्तों, welcome to filmikarvaan। और आज इस कारवा में हम बात करेंगे sennentuntschi the curse of the Alps movie पर। It's one of the best psychological thriller I have ever seen. 2010 की ये swissmovie माइकल स्टाइनर के द्वारा डायरेक्ट की गई है। ये मूवी आपकी ज़िंदगी के नज़रिए को बदल देगी। एक ही मूवी में इतने पहलू दिखाए गए हैं कि ये आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। इस मूवी का हर एक कैरेक्टर अहम है, इसके एक भी किरदार को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हो। एक फोक टेल पर बेस्ड ये मूवी बहुत ही ब्यूटीफुली कंस्ट्रक्ट, सरप्राइजिंग और ब्रिलियंटली डायरेक्ट की गई है। कहानी एक ऐसे टाउन की है जहाँ के लोग रूढ़िवादी और छोटी सोच के हैं और यहाँ एक लोकल मिथ मशहूर है जिससे सब डरते हैं। इसी टाउन में रियूश नाम का एक पुलिस ऑफिसर है जो सबसे अलग है। ये समझदार, लॉजिकल थिंकिंग रखने वाला और ओपन माइंडेड है, जिसे डरी सहमी और गंदगी में लिपटी हुई एक गूंगी लड़की मिलती है, जिसे टाउन का प्रिस्ट एक डेविल मानता है और गांव वाले प्रिस्ट के साथ मिलकर इस लड़की को मारना चाहते हैं। लेकिन रियूश उनकी बात नहीं सुनता और इसे अपनी देखरेख में रखता है और ये लड़की है कौन, कहाँ से आई, इस चीज़ पर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देता है। अब यहाँ हमें तीन और कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस कराया जाता है। एरविन एक चरवाहा है जो अपने बेटे एल्बर्ट के साथ माउंटेन्स में रहता है और मार्टिन एक सिटी बॉय है जो अपने पास से भागकर यहाँ इनके साथ रहने आया है। यहाँ हमें इस टाउन के फोक टेल के बारे में बताया जाता है और इन सब के बीच है टाउन में मिली वो लड़की। यहाँ से कहानी में आता है ट्विस्ट और कहानी बिल्कुल पलट जाती है और ज़्यादा पेचीदा हो जाती है। कहानी में अलग अलग स्टोरीज अलग अलग टाइमलाइन में चल रही है और वो लड़की इन सब से जुड़ी हुई है। रियूश जैसे जैसे उस लड़की के बारे में इन्वेस्टिगेट करता जाता है, ये कहानी और कंफ्यूजिंग होती जाती है और नए नए राज खोलते जाती है। इतना कुछ एक साथ चलने के बाद भी मूवी बिखरी हुई सी कहीं नहीं लगती, बल्कि ताश की गड्डी की तरह हर पत्ते को बहुत सोच समझ कर रखा गया है और आखिर में ये निकालती है अपना हुक्म का इक्का, जो आपको हैरानी में डाल देता है। ये एक डिस्टर्बिंग Psychological Thriller है जो इतनी ट्विस्टेड है कि आपको परेशान और बेचैन कर देगी। इस मूवी में love, lust, ghostly encounters, tragic past crimes, murder, suicide, sexual enslavement, brutality, revenge और मिस्ट्री देखकर आपका मुंह खुला का खुला रह जाएगा। आप कहोगे कि ये हो क्या गया, आप डिसाइड नहीं कर पाओगे कि कौन सही था और कौन गलत। ऐसी मूवीज़ आपको बहुत ही कम देखने को मिलती है जो एक फोक टेल को इतने परफेक्टली रियल लाइफ से जोड़ दे कि देखने वाला दंग रह जाए। ये मूवी आपको आखिर तक उलझा कर रखती है। आपको ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए। It's just brilliant.